हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का RK the wonder kitchen में। आज बनाएंगे haleem recipe और बहुत ही आसान तरीके से ये बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है और खाने में तो इतना टेस्टी लगता है कि आप एक बार बना लोगे तो इसे बार-बार बनाना पसंद करोगे। तो चलिए बिना देर के हुए haleem recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। haleem बनाने के लिए आधा कटोरी चने की दाल ली है, आधा कटोरी मूंग की दाल, आधा कटोरी मसूर की दाल, ये छिलके वाली दाल होती है, और सारी दालें बराबर बराबर रखेंगे। आधा कटोरी मसूर की दाल, ये बिना छिलके वाली मसूर की दाल होती है। यहाँ मैंने चार तरीके की दालें ली हैं, आप चाहे तो इसमें गेहूं और जौ भी ऐड कर सकते हैं। सिर्फ मैं दाल और चावल का ही मज़ेदार सा haleem बना के तैयार करूँगी। आधा कटोरी चावल लिए हैं, ये कच्चे वनस्पति वाले चावल लिए हैं मैंने। आप चाहे तो घर में डेली खाने वाले चावल भी ले सकते हैं, उससे भी बहुत मज़ेदार सा haleem बनेगा। दाल और चावल को बाउल में डाल लेंगे। बाउल में डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे दाल और चावल को। अब ये वज़न में आधा किलो हो गए हैं। गोश्त और दाल बिल्कुल बराबर रखेंगे, आधा आधा किलो, तभी haleem मज़ेदार बनता है। आप एक किलो का haleem बनाएंगे तो एक एक कटोरी दाल ऐड करेंगे और सिर्फ एक कटोरी चावल। ये देखिए आधा किलो मटन लिया है और आधा किलो ये दाल और चावल मिक्स करके लिए हैं। दोनों चीज़ें बिल्कुल बराबर रखी हैं। मटन और दाल को अच्छे से धो लिया है। अब कुकर लेंगे, कुकर में मटन डाल देंगे। मटन डालने के बाद और जो हमने दाल और चावल अच्छे से धो के रखे हुए थे इसे भी मटन के साथ में ऐड कर देंगे। दो बड़े चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक अच्छे से मटन में भीन जाता है और इसका टेस्ट बाद में अच्छा आता है। जिस बाउल में हमने दाल और चावल को धो के रखा हुआ था उस बाउल को भर के पानी ऐड कर देंगे। पानी खूब अच्छे से डालेंगे क्योंकि इसे अच्छे से गलाना होता है। पानी डालने के बाद अच्छे से चला देंगे और कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तीन सीटी आने तक मीडियम आंच पे रखेंगे और तीन सीटी आने के बाद चालीस मिनट के लिए हल्का कर देंगे गैस को। सारी चीज़ें बहुत अच्छे से गल जाएंगी। haleem के लिए सबसे पहले मसाला पीस के तैयार करेंगे। मीडियम साइज़ की प्याज ली है और छोटे-छोटे तीन अदरक के टुकड़े, दस बारह लहसुन की कलियां, आधा चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, चार पाँच लौंग, काली मिर्च, तीन हरी इलायची मिक्सी के जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके मिक्सी के जार का ढक्कन लगा के पीस लेंगे। मसाला पिस गया है, अब इसे कटोरी में निकाल लेंगे। मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल के साफ़ कर लेंगे, उसे मसाले में डाल देंगे पानी को। एक बड़े चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। दो चम्मच नमक हमने उबालने में भी डाला था, इसलिए नमक थोड़ा कम ही रखेंगे। दो मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे, प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काट लेंगे। इस तरीके से प्याज को काट के तैयार कर लेंगे।
या मैंने बिल्कुल बारीक बारीक प्याज काट लिए हैं। छोटी आधा कटोरी जीरा लिया है। haleem के लिए जीरे को तवे पे भून के तैयार करेंगे। हल्के आंच पे तवे को गरम कर लेंगे। गरम करने के बाद तवे पे जीरा डाल देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। इस तरीके से फैला फैला के बहुत हल्की आंच पे भूनेंगे क्योंकि जीरा बिल्कुल अंदर से भुन जाएगा और उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए, जीरे का कलर भी चेंज हो गया है। अब गैस को बंद कर देंगे, जीरे को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे पीस के रख लेंगे। कढ़ाई गरम कर लेंगे। गरम कढ़ाई में तेल डाल देंगे। आप थोड़ा बड़ा बर्तन लेंगे क्योंकि इसमें हमें बाद में haleem को पलटना पड़ता है। दो बड़े चमचा यहाँ मैंने तेल ले लिया और तेल को अच्छे से गरम कर लिया है। इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को लगातार चलाते हुए ब्राउन कर लेंगे। प्याज को मीडियम आंच पे भूनेंगे। मीडियम आंच पे भूनने से प्याज जल्दी से क्रिस्पी हो जाती है। ये देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो गई है। अब गैस को बंद कर देंगे। प्याज को प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़ी सी प्याज कढ़ाई में ही रहने देंगे क्योंकि इसमें हम मसाला डालेंगे। प्लेट में निकाली हुई प्याज को अच्छे से ठंडा कर लेंगे और भी क्रिस्पी हो जाएगी। बचे हुए तेल में मसाला ऐड कर देंगे। मसाला हमने पहले से बिल्कुल तैयार करके रखा हुआ था और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे और मसाले को बहुत अच्छे से चला देंगे। ये देखिए मसाला थोड़ा थोड़ा भुन गया है। अभी इसे पाँच मिनट के लिए और ढक के रखेंगे। फिर से पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है। मसाले को दो मिनट के लिए ढक्कन खोल के भून लेंगे। मसाला और तेल अच्छे से अलग हो गए हैं। मटन और दाल चावल बहुत अच्छे से गल गए हैं। अब इसकी गैस निकाल के ढक्कन खोल लेंगे। ढक्कन खोलने के बाद इसे चेक करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से दोनों चीज़ गल गई हैं। ये देखिए थोड़ी थोड़ी इसमें खड़ी दाल नज़र आ रही है तो हम इसे दाल घोटने वाले से अच्छे से घोट लेंगे। मटन दाल चावल बहुत अच्छे से घुट गए हैं। मसाले को मैंने बिल्कुल हल्की आंच पे रखा हुआ था। ये देखिए कितने बढ़िया से और भी मसाला भुन गया है। जितना अच्छे से मसाला भुनेगा आपका haleem इतना ही बढ़िया और टेस्टी बनेगा। मसाले को चला के haleem को भुने हुए मसाले में डाल देंगे। याद रहे कि मसाले को थोड़े बड़े बर्तन में ही भूनेंगे क्योंकि haleem पकने के बाद बहुत ज़्यादा हो जाता है क्योंकि ये पानी में पकता है। ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। ये देखिए इसका कलर भी कितना बढ़िया आया है। आधा गिलास पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद haleem को अच्छे से चला देंगे। haleem को अच्छे से चलाने के बाद पाँच मिनट के लिए ढक्कन ढक के रख देंगे। ये अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए haleem में अच्छे से उबाल आ गया है। ये अच्छे से पक गया है। हरा धनिया डाल देंगे ऊपर से। अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे।
ये देखिए कितना बढ़िया रेशेदार haleem बना है। muharram पे भी आप एक बार ज़रूर बना के देखें, मेहमानों को भी खूब पसंद आएगा। या मैंने प्लेट में haleem को सर्व कर लिया है। तवे पे जो जीरा भूना था इसका मैंने यहाँ पाउडर बना लिया है और ये प्याज भी अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं। चार पांच नींबू काट लिए हैं, हरा धनिया, हरी मिर्च। इन सारी चीज़ों का haleem में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इन सारी चीज़ों के बिना हम haleem खाएंगे तो haleem बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इन सारी चीज़ों का मज़ा ही haleem में बहुत अच्छा आता है। तो आप इस तरीके का haleem और इन सारी चीज़ों के साथ एक बार ज़रूर खा के देखें। सबसे पहले haleem के ऊपर नींबू निचोड़ेंगे, हरा धनिया, हरी मिर्च। भगोने या कढ़ाई में से हर प्लेट में haleem को सर्व करेंगे तो ऊपर से सारी चीज़ों को डाल के ज़रूर खाएंगे। इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। haleem के ऊपर क्रिस्पी प्याज डाल देंगे, इसका टेस्ट तो बहुत ही बढ़िया आता है। भुना जीरा पाउडर चारों तरफ से अच्छे से डाल लेंगे। haleem खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है। अब यह मैंने सारी चीज़ें haleem के ऊपर डाल दी हैं। यह haleem बिल्कुल मैंने आसान तरीके से बनाया है और खाने में तो इतना मज़ेदार है कि आप एक बार बना लोगे तो आप इसे बार-बार बनाना पसंद करोगे और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। haleem की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।